aloo ki sabzi हर किसी की फेवरेट होती है, तो आज Samad's Kitchen में बन रही है village style aloo ki sabzi मिट्टी के हांडी में। सिंपल और आसान सी रेसिपी। Welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और ये नए आलू हैं। तो नए आलू की पहचान ये होती है, जैसे आप इस तरह से रब करेंगे तो उनकी स्किन निकल जाती है। तो हम इन आलूओं को छीलने वाले नहीं हैं, पानी में डाल करके इसको ऐसे ही रब करके साफ़ कर लेना है। रगड़ रगड़ कर हम इसको साफ़ करेंगे और ये एकदम क्लीन हो जाते हैं। और थोड़े बहुत छिलके लगे रहते हैं तो वो हम लगे रहने देंगे। तो यहाँ पर आलूओं को इस तरह से थोड़ा सा रगड़ेंगे तो ये साफ़ हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दो तीन बार पानी से अच्छी तरह से धो लिया आलू को और, और बीच से दो टुकड़ों में ऐसे काट लेंगे। तो सभी आलू कट गए हैं। और यहाँ पर ली है मैंने मिट्टी की हांडी, तो ये ऑप्शनल है, अगर आप लेंगे तो बहुत अच्छा। सरसों का तेल डाल करके धुआं निकलने तक गर्म किया, डाला एक चौथाई चम्मच हींग, आधा चम्मच ज़ीरा। थोड़ी देर इसको फ्राई करेंगे, डालेंगे हरी मिर्च। तो ये तीन चार हरी मिर्च हैं कटी हुई, और डाल देंगे दो बड़ी प्याज कटी हुए। प्याज को हल्का सा फ्राई करना है, हम इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। जब तक ये ट्रांसलूसेंट हो तब तक फ्राई करेंगे। और जैसे ही प्याज हमारी हल्की सी पिंक होगी, इसमें डाल देंगे आलू, क्योंकि आलू के साथ हमें काफ़ी देर इसको भूनना है, इसलिए हम प्याज को ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, नहीं तो प्याज जल जाएगी। और साथ में डाल देंगे नमक, और इन आलूओं को टेस्ट के हिसाब से मैंने नमक डाला है। और इन आलूओं को हम करीब 10 से 12 मिनट तक ऐसे ही चलाते हुए पकाएंगे, भूनते हुए, और ये बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और आलू आधा गल जाएंगे तब तक। अब डाल देंगे मसाले इसमें, हल्दी और लाल मिर्च। तो हम बेसिक सी सब्ज़ी बना रहे हैं, इसमें ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करने जा रहे हैं। और इसको दो मिनट तक भूनेंगे ताकि हल्दी का कच्चापन निकल जाए। तो ये हल्दी के साथ भी हमारे आलू भुन गए हैं। अब डाल देंगे इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर। टमाटर के साथ भी थोड़ी देर पकाएंगे चला करके। और यहाँ पर मैंने हरा धनिया भी डाला है, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और इसको भूनेंगे। अब डाल देंगे इसमें पानी, क्योंकि हम बना रहे हैं इसको थोड़ी सी तरी वाली सब्ज़ी। और आधा कप पानी डाल दिया है मैंने और मिला देंगे अच्छी तरह से। आंच को धीमा करके रखेंगे इसको गलने के लिए। आलू हमारे आधे गल चुके हैं पकते हुए, अब थोड़ी देर ही लगेगी, तो करीब 10 मिनट तक इसको धीमी आंच पर पकाएंगे। और जब आलू गल जाएंगे तब हम ढक्कन खोलेंगे। तो 10 मिनट हो चुके हैं और अब चेक करते हैं हमारी सब्ज़ी।
तो आलू पूरी तरह से गल गए हैं और ये जो टमाटर थोड़े से मोटे दिख रहे हैं, इनको हल्का सा मैश कर देंगे। और यहाँ पर aloo ki sabzi तरी वाली हमारी बिल्कुल तैयार हो गई है। गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ये सब्ज़ी पूरी पराठों के साथ बहुत ही बढ़िया लगती है और मुझे तो चावल के साथ भी बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि इसमें हल्की सी तरी है जो चावल के साथ बहुत मज़ा आता है खाने में। ज़रूर ट्राई करिएगा। ऊपर हरी धनिया से गार्निश करेंगे। तो डेली मैं Samad's Kitchen में नई रेसिपी लेकर के आती हूँ जो कि बनाने में बहुत आसान होती हैं, सिंपल होती हैं और बहुत tasty होती हैं। तो फॉलो कर लीजिए और Subscribe करिए Samad's Kitchen को। Keep watching Samad's Kitchen. Thank you.